Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, शिक्षण विधियों का गोल्डन पेपर नाइन लेकर आया हूं, जिसमें आपको दोनों लेवल के लिए 36 शानदार प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो लास्ट टाइम में ऐसे प्रश्न हल करना बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हम हल करेंगे। इसके पहले भी मैंने साइकोलॉजी का पूरे ही तीस प्रश्नों वाला टेस्ट डाला है सुबह साढ़े छः बजे, तो उस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। प्रश्न संख्या एक, निम्नलिखित में से सबसे अधिक प्रभावशाली शिक्षण साधन होगा? चलचित्र, प्रदर्शन, व्याख्यान और भ्रमण। तो देखो प्रश्न संख्या एक में सही आंसर देना है। सबसे प्रभावशाली शिक्षण का साधन क्या रहेगा इन दिए गए विकल्पों में से? राइट आंसर है आपके भ्रमण। अगर भ्रमण नहीं होता तो चलचित्र को सही करते, चलचित्र नहीं होता तो प्रदर्शन को सही करते। सबसे कम प्रभावी क्या है? व्याख्यान है साथियों। विकल्प नंबर आपका चार सही है, क्योंकि भ्रमण के माध्यम से हम प्रत्यक्ष अनुभव करते हैं। प्रत्यक्ष अनुभव के माध्य के द्वारा अगर हम किसी चीज़ को सीखते हैं तो फिर वो सबसे ज़्यादा प्रभावी माना जाता है, सबसे ज़्यादा वो याद रहता है, जल्दी सीखते हैं, स्थायी ज्ञान होता है वो। चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या एक में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर दो पे आते हैं। आपके दूसरा क्वेश्चन है, अधिगम प्रतिफल का तात्पर्य है पाठ्य सामग्री में संशोधन, अध्यापक के व्यवहार में परिवर्तन, बालक के व्यवहार में होने वाला परिवर्तन और परीक्षा उपयोगी प्रविधियों में परिवर्तन। तो देखो अधिगम प्रतिफल का अर्थ आपको बताना है। इसके बाद इसकी इस टेस्ट की पीडीएफ की बात करेंगे तो एक बार राइट आंसर बता दीजिए कौन सा आंसर आपका सही रहेगा। देखो अधिगम प्रतिफल का मतलब क्या होता है? बालक के व्यवहार में होने वाला परिवर्तन, उसको ही अधिगम प्रतिफल के नाम से जाना जाएगा। विकल्प नंबर आपका तीन सही है दूसरे क्वेश्चन में। अगर पीडीएफ की बात करें तो इसकी पीडीएफ कहाँ पर मिलेगी? सुबह 12 बजे, ठीक है, दोपहर 12 बजे भी आप कह सकते हो, लेकिन दोपहर के अब तो सूरज निकल ही नहीं रहा है, लेकिन फिर भी दोपहर 12 बजे आपको Telegram channel study with PN Lodha पर इसकी पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी साथियों, पूरे ही 36 प्रश्नों की। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार पे आते, तीन पे आते हैं। तीसरा क्वेश्चन आपके है, ह्यूरिस्टिक विधि का केंद्रीय सिद्धांत निम्न में से कौन सा है? अनुभवों से सीखना, परिश्रम से सीखना, स्वयं करके सीखना और अनुशासित रहते हुए सीखना। तो देखो ह्यूरिस्टिक विधि, जिसको हम खोज विधि के नाम से भी जानते हैं, इसका केंद्रीय सिद्धांत किसको माना जाता है?
स्वयं करके सीखना, जिसमें खुद करके सीखा जाता है, क्योंकि खोज करने का कार्य कौन करता है? छात्र करते हैं साथियों, और छात्र खोज कर रहे हैं तो फिर स्वयं करके वो सीखते हैं। विकल्प नंबर आपका तीन सही है। इसका केंद्रीय सिद्धांत है लर्निंग बाय डूइंग या स्वयं करके सीखना। थर्ड विकल्प आपके सही है प्रश्न तीन में। नेक्स्ट देखेंगे अब हम प्रश्न संख्या चार को। तो चलिए आते हैं प्रश्न नंबर चार पर। चौथा क्वेश्चन, विद्यार्थी पाठ या उसके किसी भाग को अच्छी प्रकार से समझ रहे हैं या नहीं, इसके लिए उपयुक्त है गृह कार्य, बोध प्रश्न, मौन वाचन और व्याख्या। तो देखो, जब हम बच्चों को किसी भी पाठ का शिक्षण करवा रहे हैं तो उस समय गृह कार्य देख कर के थोड़ी पता लगाएंगे, क्योंकि कि भाई उसके भाग को या उस पाठ को अच्छी तरह से समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं। उसके लिए हम उनसे क्या करेंगे, बोध प्रश्न करेंगे। बोध प्रश्न का मतलब है कि भाई जो हम उनको पढ़ा रहे हैं उसकी जानकारी वो अच्छे से समझ रहे हैं या नहीं। तो विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न संख्या चार में। नेक्स्ट आता है आपके प्रश्न नंबर पाँच। तो चलिए देखेंगे आपके प्रश्न नंबर पाँच को। पांचवा क्वेश्चन, ये देखिएगा प्रश्न नंबर पाँच को। प्रश्न पत्र में प्रश्नों की संख्या बढ़ाने से परीक्षा का निम्नलिखित गुण अधिक प्रभावित होगा: वस्तुनिष्ठता, उपयोगिता, व्यापकता और वेदता। तो देखो प्रश्न संख्या पाँच में आपको सही आंसर निकालना है, कौन सा विकल्प आपका इसमें सही रहेगा। तो देख लेते हैं इसका सही आंसर। साथियों, प्रश्न पत्र में प्रश्नों की संख्या यदि आप बढ़ाते हो तो उपयोगिता, वेदता और वस्तुनिष्ठता इस पे अधिक प्रभाव नहीं पड़ेगा, बल्कि सबसे अधिक प्रभाव किस पे पड़ेगा? व्यापकता। क्योंकि अधिक प्रश्न लोगे तो फिर आप अधिक पाठ्यक्रम से प्रश्नों को लोगे, और अधिक पाठ्यक्रम से लोगे तो बिल्कुल उसकी व्यापकता पर प्रभाव पड़ेगा। विकल्प नंबर आपका तीन सही है प्रश्न संख्या पाँच में। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न संख्या छः को। तो चलिए छठा क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है आपसे। नवीन प्रश्न को हल करने के लिए सबसे उपयुक्त विधि कौन सी मानी जाती है? आगमन विधि, निगमन विधि, संश्लेषण विधि और विश्लेषण विधि। अब ऐसी स्थिति में क्या होता है साथियों, हम निगमन को और संश्लेषण को तो एक तरफ रख देते हैं, लेकिन विश्लेषण और आगमन में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जब भी ऐसा प्रश्न आपके सामने आता है नवीन प्रश्न को हल करने के लिए सबसे उपयुक्त विधि, तो फिर वहां पर आपको सही करना है आगमन विधि को। देखो इन चारों विधियों में से कम से कम पांच क्वेश्चन आते हैं आपके पूरे एग्जाम में, कम से कम बता रहा हूं मैं। तो साथियों इन चारों विधियों को अच्छी तरह से याद कर लेना है, इनसे संबंधित जो जो प्रश्न बनते हैं उनको भी क्लियर आपको एग्जाम के पहले ही कर लेना है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सात पर। सातवां क्वेश्चन, ये देखिए प्रश्न नंबर सात।
संश्लेषण विधि द्वारा सूखी घास से तिनका निकाला जा सकता है, परंतु विश्लेषण विधि में तिनका स्वयं घास से बाहर निकलना चाहता है। यह कथन किसका है? थॉर्नडाइक का, स्पेंसर का, आर्यभट्ट का और प्रोफेसर यंग का। तो बताइए, संश्लेषण और विश्लेषण विधि के संबंध में ये कथन जो कहा जा रहा है ये किसके द्वारा कहा गया था? तो साथियों राइट आंसर देखिएगा सातवें क्वेश्चन में कौन सा रहेगा? प्रोफेसर यंग, चौथा विकल्प। ये कथन जो है कि भाई संश्लेषण विधि में सूखी घास के तनके को, तिनके को हम बाहर निकालते हैं और विश्लेषण विधि में जो तिनका है वो स्वयं घास से बाहर निकलना चाहता है। तो चौथा विकल्प आपका सही है प्रश्न संख्या सात में है। नेक्स्ट देखेंगे अब हम प्रश्न नंबर आठ को। तो चलिए आठवें क्वेश्चन की ओर। शिक्षण की चक्रीय योजना का अन्य नाम है हर्बर्ट उपागम, मॉरिसन उपागम, आरसीईएम उपागम और एलन उपागम। तो देखो हर्बर्ट उपागम तो पंचपदी को कहते हैं, एलन उपागम भी इसका नाम नहीं है, ना ही आरसीईएम उपागम है, बल्कि जो चक्रीय योजना है शिक्षण की इसको मॉरिसन उपागम के नाम से भी जाना जाता है। तो विकल्प नंबर आपका दो सही है साथियों आठवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न संख्या नौ को। तो चलिए नौवें क्वेश्चन की तरफ, आपके प्रश्न संख्या नौ ये देखिएगा। अनुकरण विधि रचना के लिए उपयुक्त है, प्रारंभिक स्तर पर उपयुक्त है, माध्यमिक स्तर पर उपयुक्त है, उच्च स्तर पर उपयुक्त है या इनमें से कोई नहीं। तो जब भी आपको रचना शिक्षण के लिए उपयुक्त विधि पूछे और अगर स्तर प्रारंभिक हो तो वहां पर आप प्रारंभिक स्तर पर अनुकरण विधि को सही करोगे। यहाँ अनुकरण विधि की बात की जा रही है इसलिए प्रारंभिक स्तर आपका राइट आंसर है। तो नौवें क्वेश्चन में प्रथम विकल्प सही है साथियों। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे दसवां, ये देखिएगा। निम्न में से प्राथमिक स्तर पर बच्चों के शिक्षण हेतु उपयुक्त नहीं मानी जाती है। सहयोगात्मक अधिगम, व्याख्यान द्वारा स्पष्ट, निर्देशित खोज विधि और प्रदर्शन विधि। तो यहाँ पर ये जो चार विधियाँ अलग-अलग दे रखी है कि भाई किस प्रकार की जो विधि है वो प्राथमिक स्तर पर बच्चों को पढ़ाने के लिए उपयुक्त नहीं है। तो राइट आंसर है आपके व्याख्यान द्वारा स्पष्ट, कौन सा? दूसरा विकल्प। ठीक है, विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न संख्या दस में, क्योंकि व्याख्यान द्वारा स्पष्टीकरण प्राथमिक स्तर पर बिल्कुल अनुपयुक्त है साथियों। सहयोगात्मक अधिगम सबसे फर्स्ट चॉइस है, निर्देशित खोज विधि सेकंड चॉइस रहेगी, प्रदर्शन विधि यहाँ पर थर्ड चॉइस रहेगी आपके। तो यहाँ पर चौथ, जो दूसरा विकल्प है यही प्राथमिक स्तर पर बच्चों के शिक्षण के लिए उपयुक्त नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह पे आते हैं, आपके प्रश्न संख्या ग्यारह।
कौन सा गुण वस्तुनिष्ठ परीक्षण का नहीं है? वैधता, विश्वसनीयता, संपूर्ण पाठ्यक्रम का मापन और व्यक्तिनिष्ठता। तो बताइए प्रश्न संख्या 11 में कौन सा विकल्प आपका सही है? इनमें से वस्तुनिष्ठ परीक्षण का गुण कौन सा नहीं है? साथियों, वस्तुनिष्ठ परीक्षण वैध होता है, विश्वसनीय होता है, संपूर्ण पाठ्यक्रम का लगभग ये मापन भी कर लेता है, लेकिन व्यक्तिनिष्ठता इसकी विशेषता या गुण नहीं है साथियों। तो चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 11 में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 12 पे चलते हैं। तो चलिए बारहवें क्वेश्चन की ओर, आपके प्रश्न संख्या 12। आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? रिपोर्ट कार्ड में उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण करना अंकित करना, विद्यार्थियों के लिए श्रेणी निश्चित करना, विद्यार्थियों के प्राप्तांकों के आधार पर उनको नामांकित करना, संबंधित अवधारणाओं के बारे में बच्चों की स्पष्टता तथा भ्रांतियों को समझना। बताइए प्रश्न संख्या चार में इनमें से आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? अच्छी तरह से देख लीजिए प्रश्न संख्या बारह को। राइट आंसर है बारहवें क्वेश्चन में देख लेते हैं विकल्प नंबर चार सही आंसर है साथियों चौथा विकल्प कि जो संबंधित अवधारणाएं हैं जिनके बारे में हम आकलन कर रहे हैं, बच्चों की स्पष्टता और भ्रांतियों को समझना कि भाई वो समझे या नहीं, यह आकलन का प्रमुख उद्देश्य या प्राथमिक उद्देश्य होना चाहिए। विकल्प नंबर आपका चार सही है बारहवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या तेरह पर। तो चलिए तेरहवें क्वेश्चन की तरफ, आपके प्रश्न संख्या तेरह। छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषता है? यंत्रवत याद करना, केवल पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर होना, बच्चों के अनुभवों को प्राथमिकता देना, योग्यता के आधार पर विद्यार्थियों को नामांकित करना तथा वर्गीकरण करना। बताइए इनमें से छात्र केंद्रित जो शिक्षा शास्त्र है उसकी विशेषता आपको देखनी है। एक बाल केंद्रित जो शिक्षा शास्त्र है उसकी क्या विशेषता रहेगी? तेरहवें क्वेश्चन को देख लीजिए अच्छी तरह से, थोड़ा टाइम ले सकते हो इस क्वेश्चन के लिए। राइट आंसर बताना है साथियों, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, बताइए जल्दी। देखो राइट आंसर है बच्चों के अनुभवों को प्राथमिकता देना, ये छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की विशेषता होती है। क्योंकि अगर आप चौथे विकल्प पर गए हो तो आपका आंसर गलत है। यहाँ पर यह कह रहा है योग्यता के आधार पर विद्यार्थियों को नामांकित करना और वर्गीकरण करना। तो साथियों ये कोई छात्र केंद्रित विद्यार्थी की विशेषता नहीं होती है, छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की विशेषता नहीं होती है। विकल्प नंबर आपका थर्ड ही सही है प्रश्न तेरह में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या चौदह की ओर। तो चलिए चौदहवें क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपके प्रश्न संख्या चौदह, बालक में सर्वांगीण विकास हेतु उपयोगी है। कक्षा में छात्रों को शिक्षण के माध्यम से सिखाया जाए, छात्र व्याकरण के ज्ञान में पारंगत होने चाहिए, कक्षा में सिर्फ शैक्षिक क्रियाओं पर ही ध्यान दिया जाए, कक्षा शिक्षण के साथ सहगामी क्रियाएं कराई जाए। तो सर्वांगीण विकास किसके माध्यम से हो सकता है? चौदहवें क्वेश्चन में अच्छी तरह से विकल्पों को देखिएगा। देखो सहगामी और शैक्षिक और सहगामी दोनों चीजें होना चाहिए साथियों, तब जाके सर्वांगीण विकास माना जाता है। तो कक्षा शिक्षण भी हो और उसके साथ में सहगामी क्रियाएं भी कराई जाए, जिससे उसके सभी पक्षों का विकास हो, चाहे उसका कोई सा भी पक्ष हो, ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक। तो साथियों चौथा विकल्प आपके सही रहेगा प्रश्न नंबर चौदह में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न नंबर पंद्रह पर, क्योंकि यहाँ पर तीसरा विकल्प ये कह रहा है कि सिर्फ शैक्षिक क्रियाओं, तो इससे ही पूरा काम नहीं चलेगा, शैक्षिक क्रियाओं से भी ए, सिखाना जरूरी होता है। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर पंद्रह पे आते हैं आपके पंद्रहवा क्वेश्चन। भाषा शिक्षा के अंतर्गत सुनने का अर्थ है ध्वनि संकेतों का श्रवण, बोधपूर्वक सुनना, ध्वनि संकेतों को द्वितीय में बदलना और इनमें से कोई नहीं। तो सुनने का अर्थ किससे लिया जाता है भाषा शिक्षा के अंतर्गत? प्रश्न संख्या पंद्रह में सही आंसर का चयन करना है, कौन सा है? प्रथम, दूसरा, तीसरा या चौथा विकल्प। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन। तो राइट आंसर है इसका, भाषा शिक्षा के अंतर्गत सुनने का अर्थ होता है बोधपूर्वक सुनना, मतलब सुन करके उस चीज को समझना भी चाहिए। ये विकल्प आपका सही है साथियों प्रश्न नंबर पंद्रह में। नेक्स्ट आता है आपके प्रश्न नंबर सोलह। तो चलिए सोलहवें क्वेश्चन की ओर। आस्था, श्रद्धा, प्रेम, सहृदयता और संवेदनशीलता के गुण शिक्षण के किस उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं? रचना कार्यों में भौतिकता लाना, सद्वृत्तियों का विकास करना, भाषा तत्व का ज्ञान प्राप्त करना, साहित्य का रसास्वादन करना। तो सोलहवें क्वेश्चन में राइट आंसर देना है, कौन सा विकल्प आपका सही रह, सही रहेगा साथियों सोलहवें क्वेश्चन में? तो देख लेते हैं, यहाँ पर एक शब्द है आस्था, दूसरा है श्रद्धा, तीसरा है प्रेम, सहृदयता और संवेदनशीलता। ये जो चार पांच शब्द है ये हमें सद्वृत्तियों के बारे में बता रहे हैं, अतः यह सद्वृत्तियों के विकास करने के अंतर्गत आ जाते हैं। सेकंड विकल्प आपके सोलहवें क्वेश्चन में सही है साथियों। नेक्स्ट देखेंगे आपके प्रश्न संख्या सत्रह को। तो चलिए सत्रहवें क्वेश्चन की ओर। भाषा तत्वों का ज्ञान प्राप्त करना, तो यहाँ पर गद्य शिक्षण का उद्देश्य होता है या फिर ज्ञानात्मक शिक्षण का उद्देश्य होता है साथियों। साहित्य का रसास्वादन करना यहाँ पर आपके पद्य शिक्षण का उद्देश्य होता है, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न नंबर सत्रह की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए सत्रहवें क्वेश्चन को देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी श्रव्य दृश्य सामग्री है? वृत्त चित्र, बुलेटिन बोर्ड, बुलेटिन बोर्ड, चित्र विस्तारक यंत्र और फ्लेनल बोर्ड। तो बताइए इनमें से दृश्य श्रव्य सामग्री कौन सी है? प्रश्न संख्या सत्रह में राइट आंसर। देखो फ्लेनल बोर्ड यहाँ पर एक दृश्य सामग्री है, चित्र विस्तारक यंत्र दृश्य सामग्री है, बुलेटिन बोर्ड दृश्य सामग्री है, लेकिन जो वृत्त चित्र है ये श्रव्य दृश्य सामग्री के अंतर्गत आती है। देखो वृत्त चित्र का मतलब क्या होता है साथियों?
तो यहाँ आपका प्रथम विकल्प सही है प्रश्न नंबर सत्रह में। नेक्स्ट देखेंगे अब हम प्रश्न संख्या अट्ठारह को। तो चलिए अठारहवें क्वेश्चन की ओर। आपके प्रश्न संख्या अट्ठारह, निगमन विधि का मार्ग है खोज का, अनुकरण का, खेल का और उदाहरण का। तो देखो निगमन विधि, निगमन विधि में बच्चों को पहले सूत्र बता दिए जाते हैं और उसके बाद में जो समस्याएं हैं, जो प्रश्न हैं, उनको हल किया जाता है। तो इसलिए निगमन विधि का मार्ग खोज का मार्ग नहीं मान करके अनुकरण का मार्ग माना जाता है साथियों। विकल्प नंबर आपका जो दो है वही सही आंसर है प्रश्न संख्या 18 में। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 19 की ओर बढ़ेंगे। आपके प्रश्न संख्या 19, देखिएगा 19वें क्वेश्चन को। इकाई विधि का दोष है कौशल अविकसित करना, प्रशिक्षण की विधि होना, क्रमिकता का अभाव होना और शिक्षण सामग्री का बंटवारा। तो इकाई विधि में क्या करते हैं, इसमें अधिकतम छः दैनिक पाठ योजनाओं को न्यूनतम एक दैनिक पाठ योजना सम्मिलित होती है। अब यहाँ पर एक से अधिक दैनिक पाठ योजनाएँ सम्मिलित करके उसको अलग-अलग प्रकरणों को एक साथ पढ़ाया जाता है। इससे क्या होता है साथियों, क्रमिकता टूट जाती है, अर्थात इसमें क्रमिकता का अभाव पाया जाता है। थर्ड विकल्प आपके उन्नीसवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट देखेंगे आपके प्रश्न संख्या 20 को। तो चलिए बीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। आपके प्रश्न संख्या 20, उपलब्धि परीक्षण का अंतिम सोपान है समस्या का चुनाव करना, समय का निर्धारण करना, नील पत्र बनाना और अंक तालिका का निर्माण करना। तो जो उपलब्धि परीक्षण है इसका अंतिम सोपान आपको यहाँ पर चूज करना है कि भाई इसका अंतिम सोपान कौन सा रहेगा उपलब्धि परीक्षण का। तो समस्या का चुनाव तो सबसे पहले किया जाता है साथियों, ये गलत है। नील पत्र निर्माण जो पेपर है वो बनाने से पहले किया जाता है, ये भी गलत है। समय निर्धारण भी पहले ही कर लिया जाता है, लेकिन अंक तालिका निर्माण सबसे बाद में किया जाता है, इसलिए बीसवें क्वेश्चन में आपके चौथा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट आता है आपके प्रश्न संख्या 21। तो चलिए इक्कीसवें क्वेश्चन की ओर। आपके इक्कीसवां क्वेश्चन है, मॉन्टेसरी विधि का उपयोग करते हैं, मौन वाचन में करते हैं, सस्वर वाचन में करते हैं, लेखन शिक्षण में करते हैं, या इनमें से सभी में मॉन्टेसरी विधि का उपयोग किया जाता है। देखो मॉन्टेसरी विधि का उपयोग मौन वाचन में तो बिल्कुल भी नहीं किया जाता है साथियों, बल्कि मॉन्टेसरी विधि जो कि ज्ञानेंद्रियों के प्रशिक्षण पर बल देती है, इसमें लेखन शिक्षण में इसका उपयोग करते हैं। थर्ड विकल्प आपका सही है, लेखन शिक्षण पर ही इसमें जोर दिया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 22 पर। बाईसवां क्वेश्चन, ये देखिए बाईसवें प्रश्न को, सुंदर लेखन के अभ्यास के लिए उपयुक्त रहेगा श्रुतलेख, प्रतिलेख, अनुलेख और कहानी लिखना। बताइए इनमें से सुंदर लेखन का यदि आपको अभ्यास करना है तो कौन सा उपयुक्त रहेगा प्रश्न संख्या 22 में। साथियों बाईसवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर है कौन सा है, बाईसवें प्रश्न में देख लीजिए अच्छी तरह से और सही आंसर का चयन कीजिएगा।
तो देखो बाईसवें क्वेश्चन में जो राइट आंसर है वो रहेगा आपके अनुलेख। थर्ड विकल्प सही है साथियों। श्रुत लेख में तो क्या किया जाता है, बालकों की जो अशुद्धियां शब्दों की होती है, वर्तनियों की जो अशुद्धियां होती है उनको दूर करने का कार्य किया जाता है। प्रतिलेख का मतलब होता है नकल करना। साथियों सुंदर लेखन हमें अनुलेखन से ही प्राप्त होता है। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेईस पे आते हैं, आपके तेईसवां क्वेश्चन देखिएगा। प्रश्न नंबर तेईस को आपके प्रश्न संख्या तेईस, शिक्षण कौशलों के विकास के लिए व्यवस्था की जाती है सूक्ष्म शिक्षण की, इकाई योजना की, दल शिक्षण की और अभिकर्मित अनुदेशन विधि की। तो देखो शिक्षण कौशलों का यदि विकास करना है तो इसके लिए माइक्रो टीचिंग या सूक्ष्म शिक्षण की व्यवस्था की जाती है। कमेंट करके जाइए कि सूक्ष्म शिक्षण विधि के जनक किसको माना जाता है साथियों। इसके बाद में जो दल शिक्षण विधि होती है इसमें तो किसी विशेष इकाई या विशेष प्रकरण से संबंधित समस्या हो तो उसके लिए दल शिक्षण किया जाता है। इसके भी जनक कमेंट करके जाइएगा साथियों। चलिए मैं ही बता देता हूं इसके, तो डेविड वार्डिंग इसके जनक है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौबीस पर आपके चौबीसवां क्वेश्चन है, क्षेत्राटन विधि का गुण नहीं है विद्यार्थियों में उत्साह पैदा करना, विद्यार्थियों के ज्ञान में अभिवृद्धि करना, समाज व घर में उत्तम संबंध स्थापित करना और समय की बचत न होना। तो बताइए इनमें से चौबीसवें क्वेश्चन में कौन सा आंसर रहेगा, क्षेत्राटन विधि का गुण कौन सा नहीं है। तो देखो विद्यार्थियों में ज्ञान की अभिवृद्धि होती है, उत्साह पैदा होता है, समाज व घर में उत्तम संबंध भी स्थापित होते हैं। लेकिन साथियों समय की बचत न होना तो बिल्कुल सही बात है, इसमें समय की बचत नहीं होती है, ये इसका गुण नहीं है। चौथा विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर 24 में। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न संख्या 25 को। तो चलिए 25वें क्वेश्चन की ओर, आपके 25वां क्वेश्चन, वाचिक अभिनय में किया जाता है विविध बालकों द्वारा पात्रों के रूप में संवाद बोलना, शिक्षक द्वारा अभिनय करना, नाटक करना और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों वाचिक, वाचिक मतलब होता है बोलना। तो देखो प्रश्न संख्या 25 में राइट आंसर है विविध बालकों द्वारा पात्रों के रूप में संवाद बोलना ही वाचिक अभिनय किया जा होता है। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न नंबर 25 में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या 26 की ओर। तो चलिए 26वें क्वेश्चन को देखेंगे। यदि आप कक्षा में दहेज की समस्या पढ़ाना चाहते हैं तो आप किस विधि को सर्वश्रेष्ठ मानेंगे? पात्रा अभिनय विधि को, प्रयोगशाला विधि को, भाषण विधि को और अनुसंधान विधि को। भाई दहेज की समस्या पढ़ाना चाहते हैं तो क्या प्रयोग करके देखोगे कि भाई दहेज में क्या क्या समस्या आती है। भाषण भी उतना ज़्यादा प्रभावी नहीं है। अनुसंधान खोज करके कि भाई घर घर जाके कि भाई दहेज क्या है क्या नहीं है, ऐसा तो हम नहीं करेंगे, बल्कि पात्राभिनय विधि के माध्यम से यदि हम इस समस्या को पढ़ाते हैं तो वो सर्वश्रेष्ठ होगा। विकल्प नंबर आपका एक सही है छब्बीसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या सत्ताईस पर। तो चलिए सत्ताईसवें क्वेश्चन की ओर, आपके प्रश्न संख्या सत्ताईस, शिक्षण की किस विधि का प्रयोग कर प्रत्येक अध्यापक सही से शिक्षण नहीं कर पाता है? प्रयोजना विधि, सूत्र विधि, व्याख्यान विधि और भ्रमण विधि। प्रश्न संख्या सत्ताईस में राइट आंसर का चयन करना है साथियों। कौन सा आंसर आपके सत्ताईसवें प्रश्न में सही रहेगा? तो देखो राइट आंसर है इसके पृष्ठ प्रश्न में व्याख्यान विधि, थर्ड विकल्प आपका सही रहेगा। व्याख्यान विधि का सभी अध्यापक बिल्कुल सही से प्रयोग नहीं कर सकते। देखा होगा आपने, व्याख्यान विधि में कई लोग आसानी से समझा देते हैं और कई लोगों से समझ में नहीं आता है। तो विकल्प नंबर आपका तीन सही है साथियों सत्ताईसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या अट्ठाईस पर। तो चलिए अट्ठाईसवें क्वेश्चन को देखेंगे। सबसे अच्छी शिक्षण विधि वह है जिसमें विद्यार्थी पर आधारित क्रियाएं अधिक होती है, जिसमें जो बहुत सरल हो, जिसमें बहुत ज़्यादा छुट्टियां हो और इनमें से कोई नहीं। तो सबसे अच्छी शिक्षण विधि किसे माना जाता है साथियों? जो बहुत सरल हो या बहुत छुट्टियां हो उसको सबसे अच्छी शिक्षण विधि नहीं माना जाता है, बल्कि सबसे अच्छी शिक्षण विधि वह होती है जिसमें विद्यार्थी पर आधारित क्रियाएं अधिक हो। विकल्प नंबर आपका जो एक है वो आपका सही आंसर है, क्योंकि विद्यार्थी पर आधारित क्रियाएं अधिक होगी तो छात्र उसको करके सीखेंगे और करके सीखेंगे तो ज्ञान स्थायी और लंबे समय तक रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर उनतीस पे आते हैं। तो चलिए उनतीसवें क्वेश्चन को देखेंगे, लेकिन अब तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा यार, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले। आपका एक सब्सक्राइब हमें मोटिवेट करता है आपके लिए और अच्छा मैटर प्रोवाइड करने के लिए। तो चलिए उनतीसवें क्वेश्चन को देख लेते हैं। बालक को किस सोपान से पता चलता है कि उसे क्या पढ़ना है? अनुकरण वाचन से, आदर्श वाचन से, प्रस्तावना से और प्रस्तुतिकरण से। तो देखो बालक को जब हम दैनिक पाठ योजना के माध्यम से शिक्षण कराते हैं तो वहां पर एक सोपान आता है प्रस्तावना। उसी में हमें हम ये बताते हैं कि भाई हम ये ये पाठ पढ़ेंगे, ये ये प्रकरण पढ़ेंगे। तो प्रस्तावना सोपान से ही बालक को पता चलता है कि उसे क्या पढ़ना है साथियों। विकल्प नंबर आपका तीन जो है वो उनतीसवें क्वेश्चन में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या तीस पर। तो चलिए तीसवें क्वेश्चन को देखते हैं। आपके प्रश्न संख्या तीस, व्याकरण ज्ञान की आवश्यकता होती है भाषा को बोलना सिखाने के लिए, भाषा के शुद्ध प्रयोग के लिए, भाषा को बोलना सिखाने के लिए दो बार आ गया ये, तो भाषा को लिखना सिखाने के लिए लिखा था यहाँ पर, और भाषा को समझाने के लिए। तो साथियों तेईसवें क्वेश्चन में राइट आंसर देना है, कौन सा विकल्प आपका इसमें सही रहेगा? व्याकरण ज्ञान की आवश्यकता क्यों होती है, क्यों बच्चों को व्याकरण का शिक्षण कराया जाता है? तीसवें क्वेश्चन में राइट आंसर है भाषा का शुद्ध प्रयोग करने के लिए ही व्याकरण के ज्ञान की आवश्यकता होती है साथियों। सेकंड विकल्प आपके तीसवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट अब हम देखते हैं प्रश्न संख्या इकतीस को। तो चलिए इकतीसवें प्रश्न की तरफ, आपके प्रश्न संख्या इकतीस, वह विधि जिसमें विद्यार्थी अपना अध्ययन कार्य अध्यापक की देखरेख में पूर्ण करते हैं कहलाती है। स्व अध्ययन विधि, गृह कार्य विधि, पर्यवेक्षित अध्ययन विधि और मौखिक कार्य विधि। तो देखो गृह कार्य में तो घर पर कार्य किया जाता है, स्व अध्ययन में खुद ही संपूर्ण अध्ययन बालक करता है, और जिसमें अध्यापक की देखरेख में बालक अध्ययन का कार्य करे उसको हम पर्यवेक्षित अध्ययन विधि के नाम से जानते हैं। जनक कौन है? डेजी जॉन मॉरविल। विकल्प नंबर आपका तीन सही है साथियों। प्रश्न संख्या थर्टी वन में नेक्स्ट देखेंगे अब हम प्रश्न संख्या बत्तीस को। तो चलिए बत्तीसवें प्रश्न की ओर, आपके प्रश्न संख्या बत्तीस, कविता शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य है शब्दार्थ बोध, मापन क्षमता, मनोरंजन और भावानुभूति। देखो इसी तरह से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे, अच्छी तरह से याद रखना, इसलिए पूरा ध्यान यहीं पर होना चाहिए आपके। प्रश्न संख्या बत्तीस में राइट आंसर बताइए, कविता शिक्षण का इनमें से प्रमुख उद्देश्य क्या रहेगा? तो राइट आंसर है आपके कविता या पद्य शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य होता है रसानुभूति व भावानुभूति कराना। विकल्प नंबर आपका चार सही है साथियों बत्तीसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट देखेंगे अब हम प्रश्न संख्या तैंतीस को। तो चलिए तैंतीसवें प्रश्न की ओर, आपके प्रश्न संख्या तैंतीस, भाषा संसर्ग विधि उपयोगी है पद्य शिक्षण में, गद्य शिक्षण में, व्याकरण शिक्षण में और लेखन शिक्षण में। तो बताइए इनमें से भाषा, तो बताइए भाषा संसर्ग विधि किसमें उपयोगी मानी जाती है साथियों? राइट आंसर है आपके भाषा संसर्ग विधि व्याकरण शिक्षण में एक उपयोगी विधि मानी जाती है और इसका प्रयोग भी व्याकरण शिक्षण में किया जाता है। विकल्प नंबर आपका तीन सही है तैंतीसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या चौंतीस पर। तो चलिए चौंतीसवें क्वेश्चन को देखते हैं। प्रस्तावना का मूल आधार होता है पूर्व ज्ञान, सहायक सामग्री, शिक्षण उद्देश्य या समस्यात्मक प्रश्न। तो बताइए प्रस्तावना प्रश्न का मूल आधार किसको माना जाता है? प्रश्न संख्या चौंतीस में राइट आंसर का चयन करना है मित्रों, कौन सा रहेगा चौंतीसवें प्रश्न में? प्रस्तावना का मूल आधार पूर्व ज्ञान होता है, क्योंकि प्रस्तावना में जो हम प्रश्न पूछते हैं वो पूर्व ज्ञान पर ही तो आधारित होता है।
भाई प्रश्न किस पर आधारित होते हैं? पूर्व ज्ञान पर आधारित होते हैं। और जो भी प्रश्न हम पूछते हैं भाई अंतिम प्रश्न समस्यात्मक और इसके पहले के प्रश्न सारे ही बच्चों को आते हैं, वो पूछते हैं साथियों। इसलिए आपका पूर्व ज्ञान वाला जो विकल्प है चौंतीसवें क्वेश्चन में यही सही आंसर है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूर्व ज्ञान याद रखना हमेशा लाइफ में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पैंतीस की ओर बढ़ते हैं। भले ही लाइफ में याद मत रखो लेकिन एग्जाम में याद रख लेना। तो चलिए पैंतीसवें क्वेश्चन को देखेंगे, आपके प्रश्न संख्या पैंतीस। ये देखिए, भाषा शिक्षण की यह सामग्री श्रव्य नहीं है। लिंगुआफोन, ग्रामोफोन, टेप रिकॉर्डर और गिनतारे। बताइए कौन सी सामग्री इनमें से श्रव्य नहीं है? प्रश्न संख्या पैंतीस में सही आंसर है लिंगुआफोन, ग्रामोफोन, टेप रिकॉर्डर तीनों ही श्रव्य है। लेकिन ये जो गिनतारे हैं साथियों, ये श्रव्य सामग्री न होकर के ये एक दृश्य सामग्री मानी जाती है और दृश्य सामग्री ही है ये। चौथा विकल्प आपके पैंतीसवें क्वेश्चन में सही है। अब आज का अंतिम और छत्तीसवां क्वेश्चन, अगर पीडीएफ लेना है तो टेलीग्राम चैनल जो हमारा है Study with PN Lodha के नाम से, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। आपको पीडीएफ आपको 12 बजे आज मिल जाएगी। भाषा शिक्षण में मूल्यांकन उपागम के प्रवर्तक है मॉरिसन, किलपेट्रिक, ब्लूम और फ्रोबेल। तो बताइए इनमें से मूल्यांकन उपागम के प्रवर्तक किसको माना जाता है साथियों? प्रश्न संख्या 36 में राइट आंसर है भाषा शिक्षण में मूल्यांकन उपागम के प्रवर्तक बी एस ब्लूम को माना जाता है। थर्ड विकल्प आपके छत्तीसवें क्वेश्चन में सही है। कमेंट करके जाइए कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। अगर किसी भी प्रश्न पर डाउट हो तो उसके लिए भी जरूर कमेंट करें। और इसके पहले ये जो आपको वीडियो दिख रहा है साइकोलॉजी का, इसको भी जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में। सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।